आज हम लोग अध्ययन करेंगे सौर ऊर्जा के बारे में, यानी सूर्य के बारे में अध्ययन करेंगे कि सूर्य के अंदर इतनी अपार ऊर्जा कहाँ से आती है। सूर्य के इतना अपार ऊर्जा और लगातार सूर्य जो है प्रकाश और ऊर्जा का उत्सर्जन करता है, तो उसका उत्सर्जन का राज क्या है, ये कहाँ से इतनी ऊर्जा लाता है कि पूरे संसार को प्रतिदिन प्रकाशमय करता है और इसकी ऊर्जा कभी ख़त्म नहीं होती है, और इसका स्रोत क्या है, इस स्रोत के बारे में भी जानेंगे हम लोग कि इसका स्रोत क्या है, कहाँ से इतनी ऊर्जा आती है। <clears throat> देखो बाबू, सूर्य जो होता है वो लगातार प्रकाश एवं ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। तो इस उत्सर्जन को के बारे में कुछ जो है कि ज्योतिषी जो होते हैं और भूगर्भ वैज्ञानिक ये मानते हैं कि सूर्य जो है वह करोड़ों वर्षों से लगातार प्रकाश का उत्सर्जन और ऊर्जा को उत्सर्जन करता है। यह ज्योतिषी का मानना है कि सूर्य जो है करोड़ों वर्षों से लगातार प्रकाश व ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। रासायनिक अभिक्रियाओं से यह माना गया कि इतनी अपार इतनी अपार ऊर्जा जो है संभव नहीं है कि करोड़ों वर्ष तक सूर्य ऊर्जा को उत्सर्जन दे, क्योंकि अगर सूर्य का बाहरी क्रोड कार्बन का ही बना रहता है तभी कार्बन जो है कि बहुत करेगा तो आपका एक वर्ष तक जो है कि या सौ वर्ष तक जो अपार ऊर्जा दे सकता है, उससे अधिक दे, देगा तो सूर्य जल जाएगा। ये मानना था रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा। ठीक है, एक वैज्ञानिक आते हैं, इस पर चर्चा करते हैं हम लोग। वैज्ञानिक आते बताते हैं कि यहाँ पे <clears throat> हैम होल्डज ये बताते हैं, हैम होल्डज एक वैज्ञानिक है जिनका नाम है हैम होल्ड हेल्म होल्डज हैं। हैम होल्टज के मानना ये है बाबू ना, वो यह ये मानते हैं कि <clears throat> सूर्य के जो होता है लगातार सिकुड़ने से, उन्होंने ये माना कि सूर्य के लगातार सिकुड़ने से इतनी ऊर्जा प्राप्त होती है। उन्होंने यह माना कि सूर्य जो है वो लगातार क्या कर रहा है, सिकुड़ रहा है, जिससे गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा के कारण जो है अपार ऊर्जा उसे प्राप्त हो जाती है। वैज्ञानिकों ने ये माना कि अगर सूर्य लगातार सिकुड़ता है, लगातार सिकुड़ेगा तो गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा जो है कि ऊर्जा का उत्सर्जन करेगा, गुरुत्वीय ऊर्जा का ऊर्जा का उत्सर्जन होगा, प्रकाश बाहर निकलेगा। तो वैज्ञानिकों का ये मानना है कि उससे बहुत होगा तो मात्र एक प्रतिशत जो है ऊर्जा का उत्सर्जन होगा, इससे अधिक ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं हो सकता है अगर सूर्य लगातार सिकुड़ सिकुड़ता है तभी भी।
<clears throat> लेकिन यहाँ पे अंत में यह खोजा गया कि सूर्य की अपार ऊर्जा होने के कारण क्या है, तो वैज्ञानिकों ने ये माना कि जो ये सूर्य है, ये जो सूर्य है, इसके अंदर उन्होंने ये माना कि जो सूर्य जो होता है इसके जो अंदर का टेम्परेचर कितना होता है, अंदर का ताप बताया गया कि लगभग उनहत्तर सौ केल्विन होता है, उनहत्तर सौ केल्विन होता है। लेकिन सूर्य जो होता है, जो बाहरी जो होता है, सॉरी, सूर्य के जो बाहर का ऊर्जा जो होता है उनहत्तर सौ केल्विन होता है, लेकिन सूर्य के जो अंदर जो होता है, इस अंदर की ऊर्जा कितनी होती है, तो बताया गया कि दो गुणे दस के पावर सात घात केल्विन होता है। मतलब कि दो गुणे दस के पावर सात घात यहाँ बताया गया कि सूर्य के अंदर ऊर्जा होती है, कहाँ पे, इसके अंदर होती है। अब ये बताओ कि दो गुणे दस के पावर सात घात मतलब कि दो करोड़, दो करोड़, एक, एक दो तीन चार पाँच छः, दो करोड़ केल्विन जो है इस सूर्य के अंदर ऊर्जा होती है। और होने का कारण क्या है, बताया गया कि सूर्य में, सूर्य का कुल द्रव्यमान का लगभग नब्बे प्रतिशत जो है कि हाइड्रोजन है और हीलियम है। ये माना गया कि सूर्य के कुल द्रव्यमान का, सूर्य के कुल द्रव्यमान का लगभग नब्बे प्रतिशत जो है हाइड्रोजन और हीलियम है। हाइड्रोजन और हीलियम जो होता है, अब यहाँ पे बताया गया कि एक बैथे नाम वैज्ञानिक है, उन्होंने बताया बैथे ने कि अगर चार ठे अगर हाइड्रोजन के समस्थानिक या चार हाइड्रोजन अणु मिल जाते हैं तो एक हीलियम नाभिक क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो उन्होंने बैथे ने बताया कि इसके अंदर का टेम्परेचर उनहत्तर सौ, सॉरी बाहर का जो टेम्परेचर होता है उनहत्तर सौ केल्विन होता है, लेकिन जो सूर्य के अंदर जो होता है दो गुणे दस के पावर सात घात केल्विन जो है ऊर्जा होती है, लगभग दो करोड़ जो है प्रकाश, सो दो करोड़ केल्विन जो ऊर्जा होती है, ताप होता है अंदर का। उन्होंने ये बताया कि अगर अंदर का अगर दो गुणे दस के पावर सात घात केल्विन का टेम्परेचर रहेगा, इतना उच्च ताप रहता है, इतना उच्च जो है कि हीट रहता है उससे कि जो, जो उसके अंदर हाइड्रोजन और, और हीलियम बता रहे हैं उसके इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं, और ये बाहर निकालते हैं तो नाभिकीय संलयन निर्माण कर देते हैं, जिससे अपार ऊर्जा क्या होती है, प्राप्त हमेशा के लिए होती रहती है। सूर्य के अंदर बताया गया कि कौन सी क्रिया हो रही है, नाभिकीय संलयन की। सूर्य के अंदर नाभिकीय संलयन क्रिया हो रही है, इसीलिए सूर्य की जो ऊर्जा है वो कभी भी समाप्त नहीं हो सकती है। और बैथे नामक वैज्ञानिक ने बताया कि इसके अंदर जो होता है नाभिकीय संलयन क्रिया होती है, और नाभिकीय संलयन में उन्होंने बताया कि हाइड्रोजन का कब बताया सर, लगभग उन्नीस सौ उनतालीस इसमें ये बताया इन्होंने कि जब चार hydrogen one H one plus one H two plus one H three वो sorry one H one, one H one, one H one, चार यहाँ पे मैं देखो ये कौन है, प्रोटियम है कि नहीं प्रोटियम है, किसका समसामी होता है, हाइड्रोजन का ना। चार हाइड्रोजन मिल करके उन्होंने बताया कि यह हीलियम के नाभिक का क्या करते हैं, निर्माण कर देते हैं। और टू यहाँ पे बीटा कर दीजिएगा यहाँ पे, प्लस गामा प्लस ऊर्जा, अपार ऊर्जा क्या होती है, प्राप्त होती है। यानी यहाँ बताया गया कि यहाँ पे चार hydrogen one H one, one H two, one H three मिलकर क्या बनाते हैं, हीलियम का नाभिक बना देते हैं, टू एच फोर, और यहाँ पे अपार ऊर्जा क्या होती है, मुक्त हो जाती है। तो बाबू यहाँ पे बताया गया कि सूर्य के अंदर अपार ऊर्जा के स्रोत का कारण यह है कि सूर्य के कुल नाभिक के द्रव्यमान का लगभग नब्बे प्रतिशत हाइड्रोजन और हीलियम है। सूर्य के जो बाहर का जो टेम्परेचर होता है लगभग उनहत्तर सौ केल्विन होता है, जबकि सूर्य के अंदर का जो टेम्परेचर होता है दो करोड़ केल्विन होता है। जब अंदर का इतने टेम्परेचर होने के कारण जो होता है, जो, जो उसमें जो तत्व होते हैं वो अब क्या करते हैं कि इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन करते हैं, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं, जिससे अपार ऊर्जा क्या होती है, प्राप्त हो जाती है। बैथे ना वैज्ञानिक ने सूर्य के अंदर बताया कि क्रिया जो होती है वो नाभिकीय संलयन की होती है। नाभिकीय संलयन क्रिया के कारण ही इतनी अपार ऊर्जा होती है उसके अंदर, वो कभी भी ऊर्जा समाप्त नहीं हो सकती है। और यहाँ पे बताया गया कि उन बैथे ने बताया कि यहाँ पे चार हाइड्रोजन मिल करके हीलियम का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। ऐसे में ये रहा सौर ऊर्जा। आपको पेपर पूछ सकता है सूर्य के अंदर अपार ऊर्जा स्रोत का कारण क्या है, एक लाइन में बस कीजिए बता दें सूर्य के अंदर क्रिया जो होती है नाभिकीय संलयन की होती है, जिसके कारण आपका क्या होता है, अपार ऊर्जा मुक्त होती है, अपार ऊर्जा प्राप्त होती है। लगातार करोड़ों वर्षों सूर्य जो है कि प्रकाश ऊर्जा को उत्सर्जन क्या हुआ करता रहता है। यह बात जो बताई थी हेल्महोल्ट्ज ने कहा कि नहीं, सूर्य होता है लगातार सिकुड़ता है, और सिकुड़ता है तो गुरुत्वीय स्थित ऊर्जा के कारण अपार ऊर्जा मुँह निकलती है। वैज्ञानिकों ने बताया कि उससे मात्र एक परसेंट ऊर्जा निकल सकती है, ज़्यादा नहीं निकल सकता। अंत में खोजा गया कि नहीं, हाइड्रोजन और जो है कि हीलियम का बना ये सूर्य है, और हाइड्रोजन के कारण ही लगभग मान चलो कि साठ प्रतिशत से अधिक हाइड्रोजन ही होता है उसके अंदर में, ठीक है। लगातार जो है कि हाइड्रोजन होने का और हीलियम का परस्पर नाभिकीय संलयन क्रिया के द्वारा अपार ऊर्जा क्या होती है, प्राप्त होती है।